So hey everyone, this is Sakina Ali और कैसे बच्चा पार्टी आप सभी लोग। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ One Shot लेक्चर। कौन से चैप्टर का? life processes वाले चैप्टर का। यार आज के One Shot लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा स्पेशल रहने वाला है, बिकॉज इस एंटायर One Shot लेक्चर में मैंने सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस इंक्लूड किए जो कि सीबीएसई बहुत ज्यादा रिपीटेडली पूछ रही थी, जिससे कि तुम्हें आइडिया हो जाएगा कि इस चैप्टर में से किस टाइप के क्वेश्चंस आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। हर एक टॉपिक में से बताऊंगी किस टाइप से क्वेश्चंस आता है, कितने टाइप से आ सकता है, क्या आंसर तुम लोग को लिख कर आना है। उसी के साथ हम लोग इस पूरे इंटायर One Shot को बहुत प्यारे तरीके से खत्म कर रहे हैं। अगर तुम लोग चैनल पर आओ तो किस चीज़ की देर यार, इतना धांसू धमाकेदार कंटेंट के लिए सब्सक्राइब तो आप सभी लोग का बनता है। साथ ही साथ बच्चा पार्टी आप लोग को डरने की जरूरत नहीं है। इस चैप्टर को मैंने इतने ईजीएस्ट तरीके से पढ़ाने की कोशिश करी है कि आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से दिल और दिमाग में बैठ जाएगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग our time अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है बच्चा पार्टी न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन में सीबीएसई तुमसे दो टाइप से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, या फिर दूसरे डिफरेंट बोर्ड्स में हो तब भी डिफरेंट टाइप से क्वेश्चंस तुमसे पूछ सकते हैं। What is the main difference between autotrophic and heterotrophic mode of nutrition, पहला क्वेश्चन दूसरे टाइप से पूछ सकता है आप लोगों से यहाँ कि list down different mode of heterotrophic mode of nutrition along with one example of each. तो आप दोनों का मैं आप लोग को आंसर बताती हूँ। सबसे पहले बच्चा पार्टी आप लोग को पता है ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन वो होता है जिसमें हमारे पर्टिकुलर कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने फूड के लिए आ, किसी और पर डिपेंडेंट ना हो, वो अपना फूड खुद से बना सकता हो। जैसे प्लांट्स, प्लांट्स अपना खुद बना सकते हैं फूड, ठीक है, तो प्लांट्स हो सकते हैं या फिर ब्लू ग्रीन एल्गीज हमारे हो सकते हैं। अब दूसरा होता है हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, हेटेरोट्रॉपिक मोड, जो अपने फूड के लिए दूसरे पर डिपेंडेंट हो, ठीक है, हम अपने फूड के लिए दूसरे पर डिपेंडेंट है, ऑफकोर्स हम भी डिपेंडेंट है अपने फूड के लिए दूसरे पर। तो इसमें तीन कैटेगरी होती है हमारी। सबसे पहले होती है हेटेरोट्रॉपिक में पैरासिटिक, सेप्रोफिटिक एंड हेलोजोइक। तो पैरासिटिक बच्चा पार्टी क्या होता है? पैरासिटिक वो होता है कि जो अपने फूड के लिए हमारे होस्ट की बॉडी पर डिपेंड होते हैं, होस्ट को बिल्कुल मार के उसकी बॉडी पर डिपेंड होते हैं। तो इसमें बहुत सारे एग्जांपल है, आप लोग एग्जांपल में कस्कुटा लिख सकते हैं। सेप्रोफिटिक में आप लोग का होता है कि डेड एंड डिकेइंग मटेरियल से आप लोग फूड ऑब्टेन कर सकते हैं, तो उसमें आप लोग का सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है मशरूम। तीसरा आता है होलोजोइक। तो होलोजोइक में हम ह्यूमन बींग्स का भी एग्जाम्पल है जो कि हम लोग डिपेंडेंट होते हैं। साथ ही साथ बात करते हैं कि आप लोग को अब इन क्वेश्चंस का आंसर करना है। ये क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जाता है कि व्हाट इज फोटोसिंथेसिस, ये पूछ लिया जाएगा। Write down its balanced chemical reaction, तो बैलेंस्ड फॉर्म में ही लिखना है, बैलेंस बोला गया है। साथ ही साथ what are the raw materials required for it apart from water, water को छोड़ के क्या क्या रॉ मटेरियल्स रिक्वायर है हमारे फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को करवाने के लिए। सबसे पहले फोटोसिंथेसिस क्या होता है, जो प्लांट अपना खुद फूड बना लेता है उस प्रोसेस को बोलते हैं हम photosynthesis. It is a complex process by which green plant synthesize their own food, ठीक है, ये पहला वाले का आप लोग का आंसर हो चुका है। दूसरा बोला था आप लोग को एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन लिखनी है फोटोसिंथेसिस के लिए। तो आप लोग के पास सी ओ टू है प्लस एच टू के साथ जब ये रिएक्ट करता है तो in the presence of chlorophyll और in the presence of sunlight हमें मिलता है C six H twelve O six that is glucose plus मेरे पास ओ टू मिल रहा होता है एंड एच टू ओ मिल रहा होता है। तो ये ओ टू तो हमारे सराउंडिंग में कहीं चला जाता है एंड एच टू भी हमारे प्लांट की बॉडी से रिलीज हो जाता है। तो हम लोग को मेनली क्या मिल रहा होता है, ग्लूकोज मिल रहा होता है। सो अब इसको पूरी हमने बैलेंस्ड फॉर्म में लिखी है, तो ये देखो सिक्स यहाँ लगा हुआ है, ट्वेल्व यहाँ लगा हुआ है, तो इट इज बैलेंस्ड इक्वेशन, और सिक्स यहाँ भी लगा हुआ है, सिक्स यहाँ भी लगा हुआ है, ठीक है। साथ ही साथ रॉ मटेरियल क्या क्या यूज होते हैं, that is essential for photosynthesis. तो सबसे पहली चीज है कार्बन डाइऑक्साइड अगर नहीं होगा तो फोटोसिंथेसिस कैसे हो रही होगी। दूसरा है वाटर इंपॉर्टेंट है। एंड प्रोडक्ट्स में बात करूँ तो ग्लूकोज, अब ग्लूकोज बहुत ज्यादा अगर अमाउंट में बन जाता है तो कुछ ग्लूकोज तो हमारा यूज हो जाता है पर्टिकुलर पार्ट्स में, एंड कुछ वो स्टोर कर लेता है फर्दर प्रोसेस के लिए, ठीक है। Store in the form of starch की फॉर्म में वो स्टोर कर लेता है ग्लूकोज को। साथ ही साथ हमारा कार्बोहाइड्रेट्स इंपॉर्टेंट है और ऑक्सीजन हमारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है for the process of photosynthesis. अब बात करती हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे ऐसा भी पूछ लिया जा सकता है, water chloroplast, what function do they perform during photosynthesis, क्या क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं। सो बच्चा बाटे अगर क्लोरोप्लास्ट नहीं होता तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा होता। सो क्लोरोप्लास्ट क्या है, हमारे एक सेल में के अंदर होता है chloroplast. So cell in green parts of a plant have organelles called chloroplast और they are the site of the photosynthesis. ऐसा बोल सकते हैं कि फोटोसिंथेसिस की साइट है। साथ ही साथ क्या होता है, ये ग्रीन पिगमेंट जो मतलब क्लोरोफिल होता है वो मतलब ये हमारे प्लांट्स की जो स्टेम होती है, लीव्स होती है, वो ग्रीन किस लिए दिख रही होती है, just because of green pigment, और वो होती है हमारी क्लोरोफिल। साथ ही साथ क्लोरोफिल क्या करती है, कैप्चर कर लेती है जितनी भी सनलाइट हमारे प्लांट्स पर फॉल हो रही होती है। सो आई होप ये तुम लोग को समझ में आ गया होगा कि क्या क्या फंक्शंस थे हमारे क्लोरोप्लास्ट के। अब बात करती हूँ बच्चा बाटी, ये तुम लोग के पास डायग्राम आ सकता है और तुमसे पूछ लिया जा सकता है कि प्लीज लेबल द डायग्राम। तो ये मैंने लेबल करके रखा है कि तुम लोग ढूंढ में NCERT के पेज ना पलटाने लग जाओ कि दीदी ये डायग्राम कहाँ है और लेबलिंग कहाँ है, तो इसको बहुत अच्छे तरीके से आप लोग गो थ्रू हो जाना। अब बात करते हैं स्टोमेटा की। तो आप लोग को पता है कि हमारे स्टोमेटा क्या है, एक तरीके से डोर है, opening and closing of stomata, ठीक है। तो पानी अंदर जाता है एंड बाहर भी आता है हमारे स्टोमेटा के थ्रू। हमारा जैसा अगर हमें घर के अंदर आना है तो हमें किसकी जरूरत है, डोर की, दरवाजे के बिना कैसी आओगे तुम, उस तरीके से स्टोमेटा हमारा ओपनिंग एंड क्लोजिंग होता है, ठीक है। साथ ही साथ स्टोमेटा के दो फंक्शन होते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज, स्टोमेटा का भी डायग्राम आ सकता है। स्टोमेटा की तुम लोग को क्लोजिंग और ओपनिंग आ सकती है। तो देखो ओपनिंग में तुम लोग को बताना है कि ये बहुत ज्यादा ओपन दिखाना है, ठीक है, इसके बीच का जो होल है वो बहुत ओपन दिखाना है। क्लोजिंग में तुम थोड़ा सा ओपन दिखा सकते हो, बाकी रेस्ट ऑफ द तुम्हें क्लोज ही दिखाना है। अब ये जितने भी पार्ट्स है ये तुम लोग को लर्न होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसके लेबल्स पूछे जा सकते हैं। ये सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, ठीक है, सीबीएसई ऑलरेडी पूछ चुकी है, तो तुम लोग ये दिमाग में मत रखना कि ऐसा हो सकता है, नहीं नहीं, ये पूछे जा चुके हैं और हाईली प्रोबेबिलिटी कि इस साल पूछे जा सकते हैं। अब देखो स्टोमेटा के दो फंक्शन होते हैं। पहला होता है कि गैसेस को एक्सचेंज करता है, जैसे हमारी सी ओ टू हो गई या फिर हमारा ऑक्सीजन हो गया। दूसरा होता है कि जो भी हमारी मतलब यार प्रोसेस होती है ट्रांसपीरेशन में प्लांट्स में, तो loss of excess of water, तो ये क्या कहता है वाटर वेपर के फॉर्म में, जो बहुत ज्यादा अगर पानी मिल जाता है प्लांट्स को तो ये वाटर वेपर के फॉर्म में इसको रिलीज कर देता है, ठीक है। बच्चा बाटी अब तुम लोग को ओपन और क्लोज्ड स्टोमेटा बता देती हूँ कि कैसे होता है। देखो ओपन कब होता है स्टोमेटा, जब उसको कोई चीज चाहिए होती है, जैसे ठीक है जब हमारी गैसेस एक्सचेंज होती है या फिर उसको इंटेक करना होता है, वाटर को इंटेक करना होता है, तब उसकी ओपनिंग होती है। क्लोजिंग कब होती है, जब वो क्या करता है, when guard cells lose water, guard cell क्या करते हैं वाटर को लूज कर देते हैं, उस टाइम पे ये श्रिंक हो जाता है और ये क्लोज होने लग जाते हैं। साथ ही साथ बच्चा बाटी which mode of nutrition does amoeba show, explain its steps. साथ ही साथ एक और नेक्स्ट और मैं इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है, या तो ये या ये। How does nutrition in amoeba differ from that in paramecium. तो मैं आप लोग को बताती हूँ उसका आंसर क्या हो सकता है कि होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, ठीक है, होलोजोइक। अब होलोजोइक में तुम लोग को पांच वो स्टेप्स होती है, ठीक है, वो बतानी है अमीबा में। सबसे पहला होता है अमीबा में इंजेशन। इंजेशन मतलब इनटेक ऑफ फूड। अब अमीबा अपने नकली पैरों से अपने खाने को ढूंढ रहा होता है और बहुत सारे इंजेशन कर रहा होता है। सो, इस वाली पूरी प्रोसेस में आप लोग को ये टर्म बहुत अच्छे तरीके से याद रखनी है कि इंजेशन को हम क्या बोलते हैं, फेगोसाइटोसिस। ये तुमसे एक मार्क में पूछ लिया जाता है, ठीक है, लास्ट ईयर पूछा था, इस साल भी पूछ लिया जाएगा, माइट बी पॉसिबल। तो यार जो आ, हम बोलते हैं ना कि नकली पैरों से मतलब दीदी, तो ये होता है सूडोपोडिया, मतलब सूडो मतलब नकली और पोडिया मतलब पैरों से। तो नकली पैरों से ही अपने फूड को इस तरीके से इकट्ठा करता रहता है। अब फूड को इकट्ठा कर लिया, अब पेट में डाल लिया तो उसको डाइजेस्ट करना पड़ेगा। तो दूसरी स्टेप होती है हमारी डाइजेशन, कि जो हमारे बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं वो छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट होते हैं, डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। तीसरी बच्चा बाटी मेरे पास स्टेप होती है एब्जॉर्प्शन। तो जितने भी न्यूट्रिशन होते हैं हमारे पर्टिकुलर फूड से वो एब्जॉर्ब कर रहा होता है हमारा अमीबा, ठीक है। फोर्थ स्टेप होती है एसिमिलेशन। अब जो भी फूड एब्जॉर्ब किया है उससे जितनी भी एनर्जी मिलेगी, ठीक है, अमीबा को, बिकॉज यार अमीबा भी तो काम करता है ना, फूड को ढूंढ रहा है अपने नकली पैरों से, छोटा मोटा काम कर रहा है बट कर तो रहा है ना। तो ये क्या है, जितनी भी एनर्जी मिलेगी हमें पर्टिकुलर फूड से, उस प्रोसेस को बोलते हैं एसिमिलेशन। अब जितना अनडाइजेस्टेड फूड है, ठीक है, जो काम का नहीं है, वो सिर्फ हमारा निकल जाएगा कहाँ से, इजेशन। अब बात करते हैं अमीबा और पैरामीशियम में क्या मेन डिफरेंस होता है। देखो बच्चा बेटा, अमीबा ना अपने फूड को कहीं से भी ढूंढ लेता है, ठीक है, जैसे मैंने बोला ये अपने नकली पैरों से कहीं से भी ढूंढ लेता है, बट पैरामीशियम के लिए एक पर्टिकुलर एक जगह होती है, पर्टिकुलर रीजन होता है जहां से वो अपने फूड को ऑब्टेन कर सकता है। साथ ही साथ ये इजेशन के टाइम पर भी क्या होता है, जब अब बहुत ज्यादा अनडाइजेस्टेड फूड होता है तो ये कहीं से भी बहुत फट जाता है और अपने फूड को मतलब बाहर निकाल देता है। बट पैरामीशियम में क्या होता है, कोई पर्टिकुलर साइड ही होती है जिससे कि वो अपने पर्टिकुलर फूड को बाहर रिलीज कर सकता है। तो पढ़ लो एक बार, the only difference is paramecium doesn't engulf its food like amoeba does, but in particles और food through its mouth the oral groove, ठीक है।
साथ ही साथ बात करते हैं द प्रोसेस ऑफ, ये क्वेश्चन एमसीक्यू बहुत बार आया था तो तुम देख लो। The process of obtaining food by amoeba is known as dialysis, cytokinesis, phagocytosis या अमीओबाइसिस। तो बच्चों को बहुत से बड़ा लगता है कि डी इज करेक्ट ऑप्शन, पर नहीं, अभी हम पढ़ के आए phagocytosis is the correct option. ये देखो ना फेगोसाइटोसिस यहाँ हम लोग ने पढ़ा था, ठीक है, इस तरीके से याद रखना है यार। ये अगर One Shot तुम लोग के लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ठीक है, क्योंकि इसमें से काफी ज्यादा हाईली चांस है तुम्हारे क्वेश्चन आने के। साथ ही साथ बात करते हैं अब डाइजेशन इन ह्यूमन बॉडी। तो आप लोग को पता है डाइजेशन हमारे माउथ से स्टार्ट हो जाता है हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर। सबसे पहले क्या होता है, माउथ के अंदर हमारे पास टंग है, मेरे पास टीथ है, ठीक है। तो हमारी टंग से क्या होता है बच्चा पार्टी के ये सलाइवा से मिक्स होता है एंड किसी भी फूड को इंगल्फ करने में ये बहुत अच्छे तरीके से हेल्प करता है। तो इससे क्या होता है, हम चीविंग कर सकते हैं, बाइटिंग कर सकते हैं और जो भी हमने फूड मतलब जो इंटेक किया है उसको स्मॉल पार्ट्स में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। अब ये ईसोफेगस क्या होता है, एक पाइप की तरह काम करता है, जो भी हम लोग ने फूड इंटेक किया है उसको हमारे स्टमक तक ये पहुंचाता है। स्टमक में आप लोग को पता है हमारे पास होता है म्यूकस, हमारे पास एचसीएल होता है, हमारे पास पेप्सिन होता है। अब उसका हम लोग आगे देखते हैं क्या क्या काम होता है। साथ ही साथ digestion of starch start in human mouth itself due to the presence of salivary amylase present in saliva. तो ये सलाइवा हमारा होता है, इसमें सलाइवरी अमाइलेस होता है और फूड हमारा डाइजेशन कहाँ से, माउथ से हमेशा स्टार्ट हो जाता है। तो बहुत सारे बच्चों को गलतफहमी होती है कि स्टमक में जाके स्टार्ट होता है, नहीं भाई साहब, मुंह में ही स्टार्ट हो जाता है हमारा डाइजेशन। साथ ही साथ large intestine is wider than small intestine, बड़ा होता है लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो उसमें तीन हमारे कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, सीजियम, ठीक है, कॉलन एंड रेक्टम। सीजियम क्या करता है, जो पार्शली डाइजेस्टेड फूड है वो उसको मतलब मूव करवाता है कॉलन के थ्रू। अब कॉलन क्या करता है, जो हमारा एक्सेस ऑफ वाटर था इस फूड में वो हटा देता है। रेक्टम क्या करता है, ये टेम्परेरी स्टोर करता है जो अनडाइजेस्टेड फूड था उसको, ठीक है। आई होप ये समझ में आ गया होगा। माउथ का देख लिया कि माउथ में क्या फंक्शन होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन का देख लिया, लार्ज इंटेस्टाइन में आप लोग को तीन पार्ट्स होती है, सीजियम, कॉलन एंड रेक्टम। साथ ही साथ अब आप लोग का आता है रेक्टम पर। तो रेक्टम क्या है, it is the last chamber that stores faecal matter digested food temporary, ठीक है। ये लास्ट स्टेप होती है जो आप लोग का डाइजेस्टेड फूड को स्टोर करता है। अब जो डाइजेस्टेड फूड है वो हमारे एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, बट जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो एनस के थ्रू हमारा इस तरीके से बाहर हो जाता है। It is the end point of our alimentary canal, it helps in the exit of undigested food from our body. तो ये अनडाइजेस्टेड फूड को हमारी बॉडी से बाहर कर देता है। साथ ही साथ बात करते हैं कुछ डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में। तो सलाइवरी ग्लैंड्स तो प्रोड्यूस सलाइवा, ये क्या प्रोड्यूस सलाइवा करती है, contains an enzyme called salivary amylase which digest the starch into food into sugar. तो ये क्या कहता है, स्टार्च को अपने शुगर में कन्वर्ट करने का काम करता है। ये पहली ग्लैंड है जो कि है सलाइवरी ग्लैंड। दूसरी ग्लैंड की अगर मैं बात करूँ जो कि होती है गैस्ट्रिक ग्लैंड, ये कहाँ पाई जाती है, हमारे स्टमक के अंदर पाई जाती है। सो ये क्या क्या कंटेन करती है, एचसीएल, म्यूकस, पेप्सिन। तो पेप्सिन क्या करता है आप लोग का, ये हमारे एंजाइम को डाइजेस्ट करता है प्रोटीन्स के अंदर। एचसीएल हमारे ढिशुम ढिशुम करता है बैक्टीरिया से, जर्म से, एंड म्यूकस क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है हमारे स्टमक को इनर लाइनिंग बना देता है, क्योंकि ऐसा ना हो कि ये जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस हो रहा है इससे हमारे स्टमक को तकलीफ होने लग जाए, ठीक है। साथ ही साथ नेक्स्ट ग्लैंड की बात करते हैं, जो लिवर होता है, लार्जेस्ट ग्लैंड होती है, ठीक है, लिवर में, जो कि बाइल जूस सिक्रीट करती है। साथ ही साथ ये ग्रीनिश येलो कलर का एक लिक्विड होता है जो कि हमारे लिवर में बनता है, और ये कहाँ स्टोर होता है, गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोर होता है। सो लिवर के अंदर हमारा कौन सा होता है, बाइल जूस सिक्रीट होता है, और ग्रीनिश हमारा ये कलर का होता है, गॉल ब्लैडर के अंदर सिक्रीट होता है। पेनक्रियास की बात करें तो पेनक्रियास में भी आप लोग के बहुत सारे एंजाइम होते हैं, जैसे पेनक्रियाटिक एमाइलेस होता है, ट्रिप्सिन होती है, लिपेस होता है। तो ट्रिप्सिन और लिपेस के तुमसे पूछ लिया जाता है कि क्या काम करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, आगे बात करूंगी वो भी बता दूंगी, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है, बताएंगे, बात करेंगे। साथ ही साथ आता है इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स। तो आप लोग का ये क्या करता है, the wall of the small intestine contains numerous gland that secretes intestinal juice contains amylolytic, proteolytic and lipolytic enzymes को ये कंटेन करता है। तो ये ग्लैंड आप लोग से बहुत कम पूछी जाती है, बट आप लोग को याद रखना है। सब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा पार्टी की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये पूछ रहा है state the role played by the following in the presence of digestion. So इसने पूछा है एंजाइम ट्रिप्सिन का क्या रोल होता है और एंजाइम लिपेस का क्या रोल होता है। साथ ही साथ list two functions of a finger like projection present in a small intestine. तो इसका एग्जाम्पल है, इसका आंसर है विलाई, ठीक है, जिसका फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आप लोग का होता है। चलिए देखते हैं ट्रिप्सिन और लिपेस क्या करता है। तो अगर मैं ट्रिप्सिन की बात करूँ बच्चा पार्टी, तो ट्रिप्सिन क्या करता है, हमारे प्रोटीन्स को पेप्टाइड्स या फिर, फिर अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है। बट अगर लिपेस की बात करें तो ये क्या करता है, फैट्स को फैटी एसिड या फिर ग्लिसरॉल में कन्वर्ट कर देता है। अब फिंगर लाइक प्रोजेक्शन किसका होता है, विलाई का होता है, जो कि हमारा सेकंड क्वेश्चन था। अब विलाई दो काम करता है, ये जनरली क्या करता है, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के मतलब एरिया बड़ा छोटा होता है तो उसको बड़ा एरिया दे देता है, कौन, विलाई। एंड साथ ही साथ बड़ा एरिया दे देता है जिससे कि हमारा जो कॉम्प्लेक्स फूड है वो जल्दी से डाइजेस्ट हो जाएगा। तो ये दोनों काम किसके होते हैं, हमारे विलाई के काम होते हैं। साथ ही साथ बात करें why do herbivores have a longer small intestine than carnivores, ठीक है। अब यार हर्बीवोर्स के हमारे लॉन्गर इंटेस्टाइन क्यों होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन लंबा क्यों होता है, पर हमारे कार्निवोर्स के तो यार बड़े छोटे होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, बिकॉज यार बच्चा पार्टी वो सभी चीज़ें ना बिल्कुल रॉ खाते हैं। जैसे अगर गा-, घास खा रहे हैं तो बहुत रॉ फॉर्म में खा रहे हैं, जितनी भी सब्जियां वगैरह जो भी चीज़ें खा रहे हैं बड़े रॉ फॉर्म में खाए, तो उनको सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में ज़्यादा मेहनत लगती है। अगर हमारी बात करें तो दीदी हम भी तो वेजिटेबल्स खा रहे हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स, बच्चा पार्टी हम जितनी भी वेजिटेबल्स खा रहे हैं उन सभी को हम लोग कुक करके खा रहे हैं, पका कर खा रहे हैं। जैसे अगर पालक की बात करूँ तो उसको उबाल कर खाते हैं, ठीक है। भाजी, मेथी की भाजी की बात करूँ तो सभी चीज़ों को हम कुक करके खाते हैं। मीट की बात करूँ तो उसको भी हम लोग कुक करके खाते हैं। इसीलिए कार्निवोर्स का हमारा जो पर्टिकुलर स्मॉल इंटेस्टाइन होता है वो थोड़ा सा स्मॉल होता है एज कंपेयर टू हर्बीवोर्स। तो वही लिखा है, herbivores have a longer small intestine to facilitate cellulose digestion, but carnivores have a shorter small intestine as meat get digested easily. ये समझ में आ गया। अब बात करते हैं रेस्पिरेशन पे। तो रेस्पिरेशन क्या होता है, एनारोबिक एरोबिक रेस्पिरेशन आप लोग को पढ़ना है, आप लोग को एक रिएक्शन जो होती है वो देखनी है, ठीक है। चलिए रेस्पिरेशन होता क्या है, तो the process in which food is broken down in cells with the help of oxygen to release energy is known as respiration. तो कुछ नहीं होता है बच्चा पार्टी, जब हमारा फूड ब्रोकन डाउन होता है, मतलब फूड ब्रोक होता है हमारा, टूटता है, ठीक है, in the presence of oxygen, उसको हम रेस्पिरेशन बोलते हैं। So it is a catabolic process, catabolic process होती है। अब ये ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन क्या होता है, तो ये क्या होता है बताती हूँ। The organic substance undergoing oxidative breakdown during respiration are known as respiratory substance, example glucose. तो जितने भी हमारे ग्लूकोज, हमारे जैसे, अ, फूड ब्रोक हुआ, ठीक है, उसके बाद जो ग्लूकोज में बनता है तो उसको बोलते हैं हम ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन यहाँ हो रहा है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ उसके रिएक्शन की, तो जो फूड है वो ऑक्सीजन के साथ मिक्स होता है, देन फिर क्या होता है, यहाँ एरो आएगा बच्चा पार्टी, ठीक है, इस इधर एरो आएगा, वो बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी बनता है, ठीक है। जो एनर्जी हमें मिलती है और हम काम करते हैं, जो एनर्जी मुझे मिल रही है और मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रही हूँ, ठीक है, तो फूड ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, ये हमारे पास प्रोडक्ट क्या देगा, it gives carbon dioxide, water and energy, okay. बात करते हैं स्टेप्स ऑफ रेस्पिरेशन की, कि उसमें एनारोबिक एरोबिक दोनों रेस्पिरेशन होते हैं। एनारोबिक रेस्पिरेशन हमारे ह्यूमन बींग्स में भी पाया जाता है, साथ ही साथ आप लोगों का कुछ ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है, ठीक है। एरोबिक रेस्पिरेशन जो तो अभी मैं भरपूर, अ, इनहेल कर रही हूँ, ठीक है, ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है आसपास, ठीक है। अब बात करते हैं जैसे ग्लूकोज, ग्लूकोज को क्या करते हैं हम लोग ब्रेक डाउन कर रहे हैं इन साइटोप्लाज्म, मतलब with the help of cytoplasm, तो ये पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है, थ्री कार्बन का एक मॉलिक्यूल होता है। अब यहाँ से अगर इसके पास प्रेजेंस ऑफ मतलब, अ, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है तो यहाँ नीचे चला जाएगा, अगर इस पे पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं है तो यहाँ, यहाँ ऊपर चला जाएगा। एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, अगर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बात करूँ तो ईस्ट, आप लोगों ने देखा है ना जब हम लोग पिज्जा रोटी बनाते हैं, ठीक है, तो हम लोग ईस्ट बनाते हैं, ठीक है, पर्टिकुलर, तो ईस्ट को हम लोग कवर कर देते हैं, ठीक है, किसी कपड़े से कवर कर देते हैं, कोई पॉलीथीन से कवर कर देते हैं कि उसके अंदर ऑक्सीजन ना जा पाए। अब पर्टिकुलर कुछ समय के बाद दो चार छः घंटे के बाद उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं जाता है एंड वो कितना सॉफ्ट हो जाता है, ब्रेड की फॉर्म में आ जाता है, जिसे हम लोग बहुत प्यारी सी पिज्ज़ा ब्रेड बना लेते हैं, पिज्ज़ा नान बनाते हैं, ठीक है, और वो बहुत सॉफ्ट हो जाती है एंड ब्रेड के फॉर्म में वो अच्छे तरीके से आ जाती है। But in the absence of oxygen, तो ये ईस्ट का सबसे अच्छा एग्जाम्पल तुम्हारे घरों में तुमने देखा होगा, लॉकडाउन में हमने ऐसे एक्सपेरिमेंट भरपूर किए हैं। साथ ही साथ इसमें रिएक्शन की बात करूँ तो ethanol plus C O two plus energy यहाँ से निकलती है। अब अगर लैक ऑफ ऑक्सीजन की बात करें तो जब हम लोग कभी-कभी एक्सरसाइज, योगा वगैरह करते हैं या फिर रनिंग करते हैं, तब हमारी पर्टिकुलर बॉडी को जितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है उतना पर्टिकुलर अमाउंट में ऑक्सीजन यार सभी पार्ट्स तक नहीं पहुंच पाता है। अब यार जो नॉर्मल रेट से ऑक्सीजन ना हमारे अंदर जाता है उसी रेट से जाता है, बट हम जब एक्सरसाइज, योगा या रनिंग करते हैं तब हमें ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है बच्चा पार्टी, उतना ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता है तो उससे क्या होता है, लैक्टिक एसिड बनता है और हमारे बॉडी के अंदर क्रैम्प्स आने लग जाते हैं। जैसे हम लोग बहुत रनिंग करते हैं तो हमारे पैर के पीछे साइड हमारे क्रैम्प्स आने लग जाते हैं। कुछ दिनों में ये क्रैम्प्स ठीक हो जाते हैं जब हमें पर्टिकुलर ऑक्सीजन मिलने लगता है, धीरे धीरे ये लैक्टिक एसिड वापस से हमारा कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, एंड हमें ऑक्सीजन मिलने लगता है। तो लैक ऑफ ऑक्सीजन में मैं बात करूँ तो लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी आप लोग की रिलीज होती है। साथ ही साथ प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन की बात करूँ, जैसे अभी मैं बोल रही हूँ अच्छे तरीके से, मैं पढ़ा रही हूँ तुम लोग को अच्छे तरीके से, वीडियो शूट कर रही हूँ अच्छे तरीके से, सो ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है, सारी एक्टिविटीज़ हम प्रॉपर तरीके से कर रहे हैं। तो इसमें क्या होता है, C O two plus water plus energy, ये तीन रिएक्शन, मतलब ये तीन हमारे कंपोनेंट्स होते हैं। सो आई होप ये पर्टिकुलर तुम लोग को समझ में आ गया होगा कि स्टेप्स ऑफ रेस्पिरेशन क्या होता है। रेस्पिरेशन के अंदर तुमसे ये पूछ लिया जाएगा what is the other name of trachea, what prevents it from collapsing. तो ट्रैकिया का दूसरा नाम होता है विंड पाइप, ठीक है। साथ ही साथ it has a ring of cartilage and these cartilage की रिंग होती है इसके ऊपर पूरी, ठीक है। तुम लोगों ने कभी देखी होगी बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सारे डायग्राम्स आते हैं, आई होप तुम लोगों ने देखी होगी। और ये क्या करता है, ये इंश्योर करता है air passage does not collapse, तो एयर पैसेज हमारा एक दूसरे से कोलैप्स ना हो इसीलिए, ठीक है। इतना प्यारा इसका वो कार्टिलेज बना होता है। अब बात करते हैं rate of breathing in aquatic organism is much faster than that of terrestrial organism, give reason. ऐसा क्यों होता है? जैसे तुमने एक्वेटिक एनिमल्स देखे, फिश वगैरह देखे, जैसे तुम्हारे घर में अगर एक्वेरियम वगैरह होंगे तो तुमने ज़्यादा अच्छे से नोटिस किया होगा। फिश क्या करती है, हर थोड़ी देर इस तरीके से कुछ मूवमेंट करती है, ठीक है, मतलब उसके लिए थोड़ी सी अजीब सा उनका फेस होता है क्योंकि वो ब्रीदिंग करती रहती है। बट टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में हम देखते हैं, अच्छा ह्यूमन बींग्स की बात करें तो हम लोग इस तरीके से नहीं मतलब रेस्पिरेशन करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है बच्चा बाटी? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, जो उनका जो ऑक्सीजन होता है वो डिजॉल्व ऑक्सीजन के फॉर्म में वो लोग इनटेक करते हैं। अब यार पानी में ऑक्सीजन घुल जाता है, डिजॉल्व हो जाता है, तो डिजॉल्व ऑक्सीजन को इनटेक करने में थोड़ी सी परेशानी होती है, इसीलिए हमारे एक्वेटिक एनिमल्स की जो ब्रीदिंग रेट होती है वो फास्टर होती है टेरेस्ट्रियल एनिमल्स से। और साथ ही साथ जो कंसंट्रेशन होता है हमारे एक्वेटिक एनिमल का, मतलब जो डिजॉल्व ऑक्सीजन का नॉर्मल ऑक्सीजन से वो बहुत कम होता है, इसीलिए हमारे जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं वो फास्ट ब्रीदिंग करने की कोशिश करते हैं। आई होप ये तुम लोग पढ़ लेना, समझ में अच्छे तरीके से आ जाएगा। अब बात करती हूँ why do we get cramps after vigorous exercise. तो बहुत सारे एक्सरसाइज कर लिए इस तरीके से, ठीक है, तो हम लोग को क्रैम्प्स क्यों आने लग जाते हैं? क्योंकि it happens because muscle cells do not get enough oxygen while exercising and thus anaerobic respiration takes place them which produce lactic acid as an end product. अभी बताया था कि हमें पर्टिकुलर इतना ऑक्सीजन नहीं मिल पाता जिससे कि लैक्टिक एसिड बनता है, उससे वजह से हमें क्रैम्प्स आने लग जाता है। Accumulation of lactic acid in muscles causes fatigue and साथ ही साथ मसल क्रैम्प्स हमें होने लगते हैं। कुछ दिनों में, दो तीन दिनों में हार्डली ये मसल क्रैम्प्स हमारे ठीक हो जाते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, देख लेना एक बार, ठीक है।
बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की कि what do you mean by दीदी ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, तो देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है। तो it is the loss of water through the aerial parts of the plant. The water is typically lost in the form of water vapours through a tiny opening presence of a link stomata. मैंने आप लोग को बोला था अभी जब मैंने स्टोमेटा पढ़ाया था, तो बच्चा वाटर का जब लॉस होता है ना तो वो in the form of water vapours होता है, और वो किससे हो रहा होता है, स्टोमेटा से, ठीक है, क्योंकि स्टोमेटा ही हमारे प्लांट का ओपनिंग एंड क्लोजिंग है, दरवाजा है, ठीक है, डोर है, समझ में आया। तो transpiration is called necessary evil because, अब देखो हमारे पास क्या होता है, जो हमारे पर्टिकुलर ट्रांसपिरेशन होता है ना, ये पर्टिकुलर अच्छा भी है और बुरा भी है। अब मैं क्यों बोल रही हूँ कि इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों हैं, मेरिट्स डीमेरिट्स दोनों हैं। मेरिट्स की बात करूँ तो बच्चा पार्टी, क्योंकि हमें एक्सेस ऑफ अगर वाटर मिलेगा, किसी प्लांट को एक्सेस ऑफ वाटर दे रहे तो वो प्लांट अच्छे तरीके से ग्रो नहीं कर पाएगा, वो गल जाता है, ठीक है, हमारी भाषा में बोलते गल जाता है, ठीक है, क्योंकि एक्सेस ऑफ वाटर सहन नहीं कर पाता है। तो क्या होता है, जो पर्टिकुलर वाटर है वो रिलीज हो जाता है in the form of water vapour. But इसका एक डीमेरिट ये है कि जिस दिन कभी सनलाइट बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, ठीक है, तो उस दिन क्या होता है कि सफिशिएंट अमाउंट में वाटर पूरे प्लांट्स में नहीं पहुंच पाता है, उससे पहले ही वाटर वेपर के फॉर्म में वो रिलीज हो जाता है। तो इससे क्या होता है कि जब वाटर अगर सही तरीके से प्लांट्स के हर पार्ट्स में नहीं पहुंच पा रहा है, इससे प्लांट्स की डेथ भी हो सकती है। इसीलिए बच्चा पार्टी ट्रांसपीरेशन अच्छा भी है बट बुरा भी है, दोनों है, मेरिट्स भी है डीमेरिट्स भी है। अब बात करते हैं how food is translocated in plants, ठीक है, तो कैसे ट्रांसलोकेट होते हैं, कैसे डाइजेस्ट होते हैं, ठीक है। तो the transport of soluble products of photosynthesis called translocation. कैसे फूड बनता है तो फोटोसिंथेसिस के थ्रू बनता है और उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। It occurs in the part of a vascular tissue known as phloem. Components of phloem के क्या क्या कंपोनेंट्स है तो देख लो आप लोग क्या क्या है हमारे। साथ ही सेल्स होते हैं फ्लोएम के, फ्लोएम पेरेन्काइमा सेल्स होते हैं, कंपेनियन फाइबर्स होते हैं, फ्लोएम एंड हमारी सीव टिश्यूज होते हैं। तो ये कुछ कंपोनेंट्स होते हैं हमारे फ्लोएम के, ठीक है। सो ये क्वेश्चन भी आ सकता है, तो इसको भी आप लोग अच्छे तरीके से देख सकते हो। बच्चा पार्टी आप लोग को डिफ्रेंशिएट करने को आ सकता है पल्मोनरी और सिस्टेमिक सर्कुलेशन के बारे में। तो सर्कुलेशन कैसा होता है दोनों में, तो मैं बात करूँ अगर पल्मोनरी और सिस्टमेटिक सर्कुलेशन की, तो पल्मोनरी सर्कुलेशन क्या होता है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है, बट सिस्टमेटिक हमारे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है हार्ट से लेकर रेस्ट ऑफ द पूरी बॉडी तक। बट ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है लंग्स से और अब्जॉर्ब करता है, रिलीज करता है कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक है। अब मैं पूरा तुम लोग को समझाती हूँ, ठीक है, जो हमारा डबल सर्कुलेशन होता है वो आप लोग को पूरे तरीके से मैं समझाती हूँ। सबसे पहले बच्चा पार्टी क्या होता है, हमारे पास ब्लड में ऑक्सीजन मिक्स होता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो इस साइड के लंग में हमारे पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब ये ब्लड क्या होता है, हमारे पल्मोनरी वेन्स में चला जाता है, देन उसके बाद ये वहाँ से ट्रांसफर हो जाता है आयोटा और ब्रांचेस के थ्रू। देन ये लेफ्ट आर्ट्रियम में अब आ चुका है। लेफ्ट आर्ट्रियम थोड़ी सी मोटी होती है इन कंपेयर टू हमारी पल्मोनरी वेन्स, ठीक है। देन ये लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाता है, बिकॉज ये मोटी क्यों होती है, बिकॉज ये इसको ज़्यादा ताकत से पंप करना पड़ता है, इसीलिए इसकी जो वो होती है थिकनेस वो ज़्यादा होती है। अब ये जब यहाँ तक आ जाता है, नीचे आ जाता है, तो capillary beds of all body tissues where Gas exchanges occurs. अब बात करते हैं बच्चा बट यहाँ से ये कहाँ जाएगा, तो यहाँ से ये जा रहा होता है हमारा वेना केवा की तरफ। तो वेना केवा से हमारे राइट एट्रियम पर जाता है, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाता है एंड यहाँ से ये पल्मोनरी आर्टरीज में जाता है। तो ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है ना, ये पल्मोनरी आर्टरीज, यहाँ से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बाद में अल्वोली से सी ओ टू में कन्वर्ट होकर हमारा बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं कि हम क्या इंटेक करते हैं, ओ टू इंटेक करते हैं और सी ओ टू हम लोग रिलीज करते हैं। तो इस तरीके से ये क्या हो रहा है, हमारे हार्ट के अंदर चार चैम्बर्स होते हैं, इसमें हमारा पूरा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और इसमें हमारा पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो हम दोनों को सेपरेट करके हमेशा रखते हैं। अब कुछ छोटे ऑर्गेनिज्म में ऐसा होता है कि ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है, तो कभी कभार उन दोनों में मिल जाता है, क्योंकि उनमें हार्ट में चार चैम्बर्स नहीं होते, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से मिक्स हो जाता है, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। बट यार हमें बहुत तगड़ी एनर्जी की ज़रूरत होती है, सो हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं और ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ से इस तरीके से ट्रांसफर करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो हमारा काम का नहीं होता है, ठीक है, सी ओ टू मैक्स होती है, वो इस तरीके से यहाँ से हमारे एल्वोली के थ्रू रिलीज आउट हो जाता है। साथ ही साथ बच्चा बड़ी नेक्स्ट आप लोग का आता है, ये क्वेश्चन आ सकता है, which blood vessels carry oxygenated blood from lungs to the heart. तो आप लोग बताओ कौन सा अभी हम लोग पढ़ के आए, pulmonary vein, it carries oxygenated blood from lungs to heart. समझ में आ गया, आई होप ये समझ में आ गया होगा। तो अब बात करते हैं बच्चा बाटी एक नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, differentiate between blood and lymph. तो ब्लड और लिम्फ के बीच में क्या डिफरेंशिएशन है, मतलब डिफरेंस है, वो हम लोग को बताना है। जनरली ये पूछे जाते हैं, तो मैंने आप लोगों के लिए एक बड़ा सा टेबल इसमें तैयार किया है। जनरली हमारा ब्लड रेडिश कलर का होता है, बट लिम्फ कलर लेस होता है, कोई भी कलर नहीं होता है उसका। It is a part of lymphatic system but it is a part of a circulatory system. बात करते हैं अब हम लोग, तो ये क्या इन्वॉल्व करता है, circulation of nutrition, hormone, oxygen और carbon dioxide, waste and other toxin. तो ये सभी चीजें इसमें इन्वॉल्व कर रहा होता है। बट अगर लिम्फ की बात करें तो ये ना हेल्प करता है बॉडी को किस चीज में, डिफेंस में, बॉडी को किसी चीज में लड़ने से और इम्यून सिस्टम में ये हेल्प करता है। साथ ही साथ ये क्या कंटेन करता है, प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड साथ ही साथ प्लेटलेट्स कंटेन करता है। अब बात करें अगर हम लोग लिम्फ की बात करें तो यहाँ मैं लिख भी देती हूँ, ये लिम्फ है हमारा, ठीक है, एंड ये हमारा ब्लड है, तो तुम लोग को कंफ्यूजन नहीं होगा इस स्लाइड पे, ठीक है, अदरवाइज बहुत कंफ्यूजन होगा। लिम्फ की बात करें तो it contain plasma, lesser number of WBCs मतलब white blood cells and platelets. पर इसकी बात करें अगर हम लोग ब्लड की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा नंबर में कैरी होते हैं, तो carries more oxygen and digested food. तो बात करूँ अगर carries less oxygen and digested food, but blood में ये ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी करता है और डाइजेस्टेड फूड भी ज़्यादा कैरी करता है। Nutrition are supplied from the cells, tissues to the blood through lymphatic vessel. But इसमें क्या होता है, न्यूट्रिशन सप्लाईज होते हैं डिफरेंट ऑर्गन्स तक, ठीक है, अलग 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 ऑर्गन्स तक।
बात करते हैं the movement of lymph is single direction, एक ही डायरेक्शन में इसका मूवमेंट होता है। बट अगर ब्लड की बात करें तो इसका हमारा मूवमेंट कैसा होता है, सर्कुलर मोशन में हमारा मूवमेंट होता है। तो बहुत सारे बच्चा पार्टी एक दो तीन चार पाँच छः सात सात इस, इसके डिफरेंस लिखे। अगर ये आप लोग को तीन मार्क्स में आता है so try to write three points only, ठीक है। और आप लोग कुछ आ, बस तीन पॉइंट्स लिख के इसको एंड अप कर सकते हैं। पाँच नंबर में आता है तो पाँच पॉइंट्स लिख सकते हैं, कभी पाँच नंबर में डिफरेंसेस जनरली नहीं पूछे जाते, ठीक है। अब बात करती हूँ, ये सभी प्रीवियस ईयर थे, बार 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 बीच में याद दिला रही हूँ, ठीक है। एक्सक्रीशन लास्ट टॉपिक पर आ चुके हैं, एक्सक्रीशन पे बात करते हैं। तो इसका तुम लोग को ये डायग्राम दिया हो सकता है और तुम लोग को बोल सकते हैं कि लेबल द पर्टिकुलर डायग्राम, ठीक है। सो इसको कैसे लेबल करोगे तो तुम लोग को पता है दो किडनीज होती है। वैसे तो ह्यूमंस का एक किडनी पे भी काम चल जाता है, बट दो किडनी होना is quite good. So left kidney होती है, एक राइट किडनी होती है। इसके ऊपर हमारी ये होती है एड्रेनल ग्लैंड, जो हमने कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में अच्छे तरीके से पढ़ा है। साथ ही साथ ये होता है ऑर्टा, ये होता है इंफेरियर वेना कैवा, ये होता है हमारा रेनल आर्टरी, ये होता है रीनल वेन, ये यूरेटर होता है। देन यूरेटर से कैरी करते करते यूरिनरी ब्लैडर पे पहुंचता है, यूरे, यूरेथ्रा से ये बाहर हो जाती है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर सिस्टम तुम लोग को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना भी आना चाहिए, लेबल भी आना चाहिए, डायग्राम भी आना चाहिए, तीनों चीज़ अच्छे तरीके से आनी चाहिए। बात करती हूँ मैं आगे, अपन चलते हैं तो किस तरीके से यूरिन का फॉर्मेशन आता है। तो ये क्वेश्चन है कम से कम दो से तीन बार प्रीवियस ईयर में पूछा था, तो मैंने इसका पूरा आंसर आप लोग के लिए प्रिपेयर कर दिया है कि अगर आ जाता है एज इट इज क्वेश्चन तो तुम लोग क्या लिख कर आओगे। So urine formation takes place in kidneys, kidneys में ये सबसे पहले स्टार्ट होता है इन नेफ्रॉन्स, नेफ्रॉन्स में। Kidneys has thousands of nephrons. अब एक नेफ्रॉन नहीं होता किडनी के पास, थाउजेंड्स ऑफ नेफ्रॉन्स होते हैं। Each nephrons perform following three function. हर एक नेफ्रॉन तीन अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करता है। सबसे पहला होता है हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, देन होता है रीएब्जॉर्प्शन और तीसरा होता है सिक्रेशन। सबसे पहले फिल्ट्रेशन होता है, देन रीएब्जॉर्प्शन होता है, देन हमारा सिक्रीशन होता है। सो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में क्या होता है बच्चा पार्टी, हमारे यहाँ फिल्ट्रेशन होता है, कितनी चीज़ें मतलब जो भी हमारी पर्टिकुलर न्यूट्रिशन वाली चीज़ें वो अलग हो जाती है एंड जो वेस्ट मटेरियल होता है वो अलग हो जाता है। यहाँ से रीएब्जॉर्प्शन होता है, रीएब्जॉर्प्शन में अगेन ये चेक किया जाता है कि कोई हमारा न्यूट्रिशन ऐसा तो नहीं है जो काम का है, वो काम का हो तो वो वापस से अगेन सेपरेट होता है। ये यूरिन मतलब होने से पहले की स्टेप्स है, ठीक है। सो, जो पर्टिकुलर न्यूट्रिशन है उसको वापस से हम लोग सेपरेट कर लेते हैं और जो वेस्ट मटेरियल है उसको जाने देते हैं आगे सिक्रीशन में। सिक्रीशन में बॉडी की और भी पार्ट्स है जो टॉक्सिक मटेरियल्स होते हैं, जो ठीक है, जो कोई काम के नहीं है, वो भी सब इन्वॉल्व हो जाता है और फिर हमें एक बड़ा सा प्रेशर बनता है एंड देन वो सभी चीज़ें यूरिन के फॉर्म में बाहर हो जाती है। चलिए इन तीनों को अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। सबसे पहला होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। तो glomerular filtration occurs in glomerulus where blood is filter. कहाँ होता है? ग्लोमेरुलस में, जहाँ ब्लड फिल्टर होता है। All the constituent of the plasma rich to the Bowman's capsule except protein. सभी चीज़ें यार हमारी मतलब मतलब टॉक्सिक मटेरियल में चली जाती है एक्सेप्ट प्रोटीन। साथ ही साथ this process is also known as ultra filtration. ये क्या हो रहा है, फिल्टर फिल्टर कर रहे हैं हम प्रोटीन को छोड़ के वही बाकी सभी चीज़ को वेस्ट मटेरियल में डाल रहे हैं। अब रीएब्जॉर्प्शन में क्या होता है, glomerular filtrate enters the tubule where essential substance such as glucose, amino acids, salts and a major amount of water are selectively reabsorbed as the urine flows along the tube. तो या जो हमारे ग्लूकोज है, अमीनो एसिड है, सॉल्ट्स है और कुछ मेजर अमाउंट ऑफ हमारा वाटर है, इसको क्या करते हैं हम सिलेक्टिवली सेपरेट कर देते हैं और फिर जो टॉक्सिक है उसको हम आगे जाने देते हैं। तो रीएब्जॉर्प्शन में क्या हुआ, जो पर्टिकुलर कुछ न्यूट्रिशंस बचे थे हम लोग ने वापस से उसको देखा कि यार ये पर्टिकुलर वेस्ट मटेरियल है भी या नहीं, हम लोग ने वापस से प्रायोरिटी चेक इन लगाया, ठीक है। और जो पर्टिकुलर जो जैसे हमारे अमीनो एसिड्स थे, ये सभी चीज़ों को हम लोग ने सेपरेट किया, वाटर को सेपरेट किया एंड जो वेस्ट मटेरियल था उसको आगे जाने दिया। अब ट्यूबुलर सिक्रीशन, अब ट्यूबुलर सिक्रीशन में क्या होता है, when the filters goes to the distal part urea, potassium ion and some hydrogen ions are secreted in the form of urine, ठीक है। जो भी हमारे पोटेशियम आयन थे या फिर या फिर हाइड्रोजन आयन थे, ये सभी मिक्स होकर हमारे यूरिन के फॉर्म में आ, आ, बिल्कुल निकल जाता है। This helps in osmoregulation. अब क्या होता है बच्चा बाटी, देन फिर हमारे यूरिन के फॉर्म में ये निकलता है। कहाँ से निकलता है, यूरेटर से निकलता है। यूरेटर के थ्रू होते होते यूरिनरी ब्लेडर पर आता है, वहाँ से वो होते होते हमारी जितनी क्वांटिटी, मतलब ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा इकट्ठा हुआ तो हमें यूरिन आने लग जाती, नहीं, पर्टिकुलर कुछ अमाउंट में, मैक्सिमम अमाउंट में जब हमारा पर्टिकुलर इकट्ठा हो जाता है, जमा हो जाता है, ठीक है, क्वांटिटीज बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाती है, तब हमें यूरेथ्रा के थ्रू हमारी यूरिन वहाँ से फ्लैश आउट हो जाती है। तो ये पर्टिकुलर था बच्चा पार्टी कि आप लोगों को बताना है कि किस तरीके से यूरिन फॉर्मेशन होता है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो आई होप ये बच्चा पार्टी ये One Shot आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहा और यहाँ हमारे चैप्टर का बिल्कुल हो जाता है एंड अप समाप्त। हम लोगों ने सभी टॉपिक्स भी कवर किए और जितने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे वो सभी इंटायर क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के इस चैप्टर में डाल दिए। एंड आई बेट यू इतने क्वेश्चंस के अलावा तुम्हें कोई और क्वेश्चन नहीं आ सकता, या फिर जितने टॉपिक्स मैंने पढ़ा है ना इसके ही अंदर कुछ क्वेश्चंस आ रहे होंगे। मोस्टली हो भी सकता है कोई ऐसा ही क्वेश्चन सीबीएसई वापस उठा के दे दे तो तुम्हारी तो बल्ले बल्ले शावा शावा हो जाएगी। तो इसी तरीके के ढासू कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो एंड अपनी प्यारी सी दीदी के लिए इतने सारे एफर्ट्स के लिए प्यारा सा कंटेंट तो बनता ही है। साथ ही साथ मिलती हूँ मैं इसी चैनल पर Next Video में। All the very best for your science exam. फोड़ देना मेरी जान, आग लगा के आना है, बिल्कुल नर्वस नहीं होना है, अच्छा पेपर आएगा, ठीक है। बहुत प्यारे तरीके से अटेम्प्ट करना है, कोई भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आना है। Till then keep learning. This is your educator Sakina Ali signing off.